नमस्कार बिहार 24 सच से सामना में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ सुश्मा ठाकूँ बिहार में प्रेमी का द्वारा प्रेमी से बदला लेने का एक अनोखा मामला सामने आया है घटना राज्ये नालंदा जिले के भागन बिघा थाना छेत्र की है जहां प्रेमी की साथी से नराज उसकी प्रेमीका ने घर में घुशकर नई नवेली दुलहन पर हमला बोल दिया जी हाँ उसने सोती हुई अवस्ता में नई दुलहन के पहले बाल काट दिये फिर आखों में फेबी कुईक डाल दिया घटना के बाद दुलहन दुआरा सोर मचाया गया जिसके बाद परीजनों ने प्रेमीका को पकर कर जंकर पीटा और पुलिस के हवाले कर दिया दुलह की बहन की दोस्त थी प्रेमीका घटना नालंदा के भादन बिगा थाना छेतर के मोरा तलाब गौव में घटी इधर घटना की जानकारी मिलते ही बिधी बेवस्ता डियेसपी संजय कुमार गौव पहुँचकर घटना की जानकारी ली एतियात के तोर पर पुलिस अभी गौव में क्यांक कर रही है बताया जाता है कि गोपाल रांकी एक दिसंबर को सेख पुरा जिले में शादी हुई सादी के बाद जब दुलहन को बिदा कर अपने घर लाया तो इस बार की भनक उसकी प्रेमी का को लग गई उसकी शादी से नराज थी इसके बाद उसका गुसा साथ में आसमान पर चड़ गया और बदला लेने की नियत से वप्रेमी के घर जा पहुँची सभी के सोने तक करती रही इंतजार चुकि दुलहन की बहन से उसकी दोस्ती थी इस कारण किसी को सक नहीं हुआ उसके बाद जब दुलहन के घर के सभी सदसिये भी ठके मांदे होने के कारण गहरी निंद में सो गए तब प्रेमी का मौके पाकर कमरे में दाखिल हो गई दुलहन जब सोई हुई थी उसी दोरान लड़की ने बाल काटने के बाद उसकी आँख में फेबी कुईक डाल दिया इसके बाद नई नवेली दुलहन दर्द से कराने लगी इसी बीच सोर सुन परिजनों की नींद खुल गई और प्रेमी का को पकरने के बाद उसकी जम कर पिटाय कर दी वही दुलहन को भी इलाज के लिए अस्पता लाया गया जहां उसकी हालत इस्तिर बनी हुई है ऐसी ही जानकारी के लिए आप देखते रहें बिहार 24 सच से सामना